Once again welcome back friends, मेरा नाम है नायाब और आप देख रहे हैं Beast Fitness. सो फ्रेंड्स, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। Let's get into the business. और कैसे है सारे लौंडे लपाटे। मैं इस वीडियो में मेरा जो बल्किंग स्टेरॉयड है, जो मैं हमेशा बल्किंग स्टैक में ऐड करता हूँ, उसको मैं बताऊंगा मुझे सबसे ज़्यादा बल्किंग में क्या पसंद है। You may agree and disagree, you are more than welcome to disagree, it is not the end of the world, it is just a compare and contrast video. So जो सबसे पहला है जिसको मैं बल्किंग में ऐड करता ही, वो है sustanon. Sustanon ये बल्किंग में किंग ऑफ स्टेरॉयड है। sustanon के बिना आप कोई भी बल्किंग साइकिल नहीं कर सकते हो। बहुत सारे लोग टेस्टोस्टेरोन को मिनिमम रखते हैं, लेकिन I think कोई भी बल्किंग साइकिल में 500 से 700 आप पर वीक आप रखो ही टेस्टोस्टेरोन, या आप sustanon को रखो। sustanon मेरा फेवरेट है। इससे थोड़ा एस्ट्रोजन बढ़ता है, लेकिन इससे आपका पावर बहुत ज़्यादा बढ़ता है। आप यहाँ पर नॉल्वाडेक्स आप यूज़ कर सकते हो ताकि आपको एस्ट्रोजन आपका ना बढ़े। तो नंबर 1 टेस्टोस्टेरोन है, आप कोई भी यूज़ करो। मेरा जो फेवरेट है sustanon है। दूसरा जो है मैं रखता ही रखता हूँ इसको, ये है डेका। इससे आपका बोन डेंसिटी इंक्रीज़ होता है, आपका जो RBC है वो बढ़ता है, इससे आपका पावर बहुत ज़्यादा बढ़ता है। पावर बढ़ता है मतलब कि आपका पावर बढ़ता है, आप ज़्यादा वेट कैरी करोगे, आपका साइज़ बढ़ेगा। तो नंबर 2 पे है डेका, जिसको मैं किसी भी बल्किंग साइकिल में रखता ही रखता हूँ। लोग इसके बारे में बहुत सारे मिसकंसेप्शन फैलाते हैं कि डेका डिक हो जाता है, ये वो। आप प्रिकॉशन लेकर चलो, केबरगोलिन लेकर चलो आपका प्रोलैक्टिन साइड इफेक्ट से बचने के लिए। आप नॉल्वाडेक्स लेकर चलो इसके साथ, ताकि आपको साइड इफेक्ट ना हो। तो डेका को ब्लेम करना सही नहीं है, because डेका से आपको ड्राई गेन मिलता है अगर आपका डाइट ऑप्टिमल हो। तो डेका को बदनाम करके कोई फ़ायदा नहीं है। मेरा जो डेका है, मेरा कोई भी बल्किंग साइकिल बिना डेका का होता नहीं है। लेकिन लड़के डेका का नाम सुनकर घबरा जाते हैं, ये वो। तो डेका से ड्राई गेन होता है, वाटर ये सब कुछ भी नहीं होता है। वाटर ये आप जो बकते हो because आपका डाइट सही नहीं है, आप कुछ भी खाते हो, आप डेका से ड्राई गेन कर सकते हो। जस्ट आपका जो न्यूट्रिशन है वो सही होना चाहिए। डेका का टॉन्स ऑफ बेनिफिट है, इंजरी को हील करता है, लिगामेंट को आपका स्ट्रॉन्ग करता है, तो बहुत ज़्यादा वेट कैरी कर सकते हो। बल्किंग में ये आइडियल है। तीसरा है वो है dbol. dbol से बहुत ज़्यादा वाटर रिटेंशन होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ मिलता है, वाटर रिटेंशन स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, आपका जो जॉइंट है वो उसको लिब्रिकेट करता है। dbol बल्किंग में आइडियल है, इसको ऐड करना ही चाहिए। टॉन्स ऑफ बेनिफिट है इसका पावर में, और आपका स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा ड्रास्टिकली बढ़ा देता है बहुत कम पीरियड में, 2-3 दिन में और या एक हफ्ते में ही काफ़ी स्ट्रेंथ आपका बढ़ जाता है और आप हेवी लिफ्ट करते हो। और बल्किंग का मतलब ये है कि ज़्यादा खाना, हेवी लिफ्ट करना। वाटर रिटेंशन से बचने के लिए यहाँ पर आप एरोमेटाइज इनहिबिटर आप यूज़ करो। आप अगर आपको बहुत ज़्यादा आपको अगर वाटर रिटेंशन का प्रॉब्लम है तो लेट्रोजोल अल्टरनेट डेज करके आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन नॉल्वाडेक्स से ही काम चल जाता है यहाँ पे। सो नंबर 3 पे मैं dbol रखूँगा, जिसको मैं किसी भी साइकिल के स्टार्टिंग में किक स्टार्टर के तौर पर 1 month as a pre workout मैं यूज़ करता ही करता हूँ, 30 से 40 mg। जो नंबर 4 पर है वो है superdrol. ये बहुत ज़्यादा लीवर टॉक्सिक है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और बहुत सारे लड़के तो इसको पूरे साइकिल में 30 डेज किक स्टार्टर के तौर पर इसको यूज़ नहीं कर पाते, because इसको लेने से भूख नहीं लगता। ये काफ़ी लीवर टॉक्सिक है, ये रेडिकुलस गेन देता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है superdrol. अगर आपको जेन्युइन प्रोडक्ट मिल जाए तो जनरली dianabol को ही superdrol के नाम पर मार्केट में बेचा जा रहा है, तो इस तरह बेवकूफ़ बनाया जा रहा है लड़कों को। लेकिन जो अगर आप रियल, आप जेन्युइन, अगर आप superdrol यूज़ करते हो तो ड्रास्टिकली आपका पावर इंक्रीज़ होता है, drastically lean muscle mass gain होता है और ये बहुत ज़्यादा लीवर टॉक्सिक है। तो मिल्क थिसल आप ज़रूर यूज़ करना या यूडीलिव आप ज़रूर यूज़ करना जब भी आप ये यूज़ करो। तो नंबर 5 है जो मेरा काफ़ी फेवरेट है, ये है anadrol. ये आपको ड्राई गेंस देता है। लोग कहते हैं कि इससे वाटर रिटेंशन होता है, ये वो anadrol को समझते ही नहीं है। ये आपको ड्राई गेंस देता है, DST derivative है, बशर्ते कि आपका डाइट सही होना चाहिए। सो ये था मेरा टॉप 5 बल्किंग स्टेरॉइड्स। जब आप बल्किंग के बारे में आप बात करते हो, बल्किंग साइकिल आप रन करते हो, तो इनके बिना बल्किंग साइकिल हो ही नहीं सकता है। लोग कुछ भी ऐड कर देते हैं अपने मन से, साम्स ये वो MK677, but these are the kings of bulking steroids. So इनके बिना कोई भी साइकिल आप मत रन करो। ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन था, आप एग्री करो या ना करो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, and you are more than welcome to disagree. This is not the end of the world, it is just a compare and contrast video. So अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और जो रेड बटन निकल गया है उसको भी टक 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 ज़रूर दबाना।